Hello friends, welcome to my channel fashion TADKA. दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको umbrella skirt की drafting सिखाने जा रही हूँ। तो हमने यहाँ पर चार्ट पेपर को ज्वाइंट कर लिया है, यानी कि आपस में चिपका लिया है। अब इसी तरह आप अपने कपड़े को ट्री एंगल शेप में रख लीजिएगा। इस तरह से ट्री एंगल शेप में रखते हुए हम अपने कमर का निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में 36 कमर है, यानी कि साइज 36 इंच है। 36 का हम चौथा भाग निकाल लेंगे या चार से इसको भाग कर देंगे तो टोटल निकल कर आएगा नौ इंच और इसमें आधा इंच मैं एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रख दूंगी तो टोटल आएगा, हम यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर निशान लगा लेंगे। अब दोनों साइड को नापते हुए ये हमारी बराबर होनी चाहिए निशान लगाने के बाद, और बीच का भी आप नाप लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल इक्वल बैठ रहा है, बराबर बैठ रही है दोनों साइड। अब हम बीच में से भी ऊपर से नाप लेंगे और बीच में इस तरह से इंची टेप रखते हुए यहाँ पर भी बराबर निशान लगा देंगे, यानी कि जो तीनों हमारे साइड के और बीच का बैठा वो बिल्कुल बराबर आ रहा है। और इस तरह से हम हल्की सी राउंड शेप लगाते हुए अपना निशान लगा लेंगे तो ये हम हमारे नापने पर साढ़े नौ इंच ही बैठ रहा है। अब हम अपनी लेंथ का निशान लगाएंगे। तो दोस्तों, मैं अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग सैंतीस इंच की, यानी कि टोटल बेल्ट लगने के बाद सैंतीस इंच हमारी लंबाई बैठेगी स्कर्ट की बेल्ट लगने के बाद। तो हम यहाँ पर सैंतीस में से माइनस दो इंच बेल्ट के कर देंगे तो टोटल हमारा यहाँ पर थर्टी फाइव यानी कि पैंतीस इंच आएगा। और पैंतीस में एक मैं एक्स्ट्रा जोड़ दूंगी, प्लस कर दूंगी, क्योंकि आधा इंच हमारे पीको में नीचे घेरे में चला जाता है और आधा इंच जब हम बेल्ट जोड़ते हैं तब चला जाता है। तो टोटल हमारा पैंतीस प्लस एक छत्तीस इंच बैठ रहा है। तो यहाँ पर मैं छत्तीस इंच यानी कि थर्टी सिक्स इंच पर एक निशान यहाँ पर लगा दूंगी। अब इस निशान को लगाने के बाद हम अपना इंची टेप ऊपर की साइड में कॉर्नर तक ले जाएंगे खिसकाते हुए। तो टोटल मेरा यहाँ पर साढ़े अड़तालीस इंच बैठ रहा है, तो मैं अब यहाँ पर साढ़े अड़तालीस इंच पर निशान लगा दूंगी। बट दोस्तों, ये मेरा छत्तीस इंच पर ही निशान लग रहा है क्योंकि ऊपर का हमारा एक्स्ट्रा हम इंची टेप ले गए थे। तो हमारा यहाँ पर छत्तीस इंच पर निशान लगकर तैयार हो गया है। और ये निशान लगने के बाद आधा इंच जब हम बेल्ट लगाएंगे तब दब जाएगा और आधा इंच हमारे पीको में दब जाएगा। तो टोटल ये हमारा बीच में जो बैठेगा हिस्सा पैंतीस इंच का बैठेगा। और बेल्ट जोड़ने के बाद जब हम यहाँ पे बेल्ट जोड़ेंगे, जोड़ने के बाद हमारा टोटल सैंतीस इंच टोटली लेंथ बैठेगी।
तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं और इसके बाद अपनी बेल्ट की भी हम कटिंग कर लेंगे। तो बेल्ट की कटिंग करने के लिए दोस्तों जो आपके ऊपर कमर का नाप आया है साढ़े नौ इंच, तो हम यहाँ पर बेल्ट भी फोल्ड करते हुए साढ़े नौ इंच पर ही कटिंग करेंगे। तो हम ये हमने फोल्ड कर रखा है यहाँ पर और साढ़े नौ इंच पर इस तरह से ही लंबाई लेते हुए पाँच इंच में यहाँ पर चौड़ाई रख रही हूँ इस तरह से पाँच इंच पर, और हम इसकी कटिंग कर लेंगे। पाँच इंच दोस्तों मैं यहाँ पर इसलिए रख रही हूँ, जब हम लास्टिक डालते हुए अपनी बेल्ट को फोल्ड करते हैं तो वो हमारी आधा इंच सिलाई में दब जाती है और जो टोटल हमारी लास्टिक डालते फोल्ड करते हुए बेल्ट बचती है वो दो इंच या सवा दो इंच की ही बैठ पाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम जब कटिंग कर लेंगे, बेल्ट को फोल्ड कर लेंगे, तो हमारी जो टोटल हमारी स्कर्ट की लेंथ आएगी वो आपकी सैंतीस इंच पर ही बिल्कुल परफेक्ट आएगी। तो दोस्तों अगर आपको मेरी drafting अच्छी लगी, skirt drafting अच्छी लगी तो मेरे चैनल को Subscribe कर देना, लाइक कर देना, share कर देना। Thanks for watching the video.